सलाव अलेकूम नमस्कार मैं प्रमोजियन पूर्ण हम एनर्सी को रिजेट करते हैं क्योंकि ये भारत की एकता को तोड़ने की कोशिश हो रही है हम इंदू-मुस्दिम सी किसाई सम भाई है हम लोग और हम इसका साथ हैंगे और एनर्सी को रिजेट करते हैं धन्यवाद जै भारत जै हिन ये रोज ये रायलि को जारखुट तान्टे माँ बारिस्टादीन आप ये प्रजेटन तान्टे नमस्कार मैं जार्पकोंटून नम्म्मेमु यंदे कंटे वीलों यी मोधी प्रबुत्व मने दी यी मुस्लिम लनी माँ सेकुलर उनना वालक अंदर की वीड़ेदी यड़ान की यी वीलों प्रवेशा पेट्टेयारू असलाम अलेकुम हिंदुस्तान के मुसल्मानों को हर टाइम ये स्थबूत देना पड़ता था कि देश के वफादार है आज हद ये हो गई कि उनसे पूछा जा रहा है कि शहरियत आपकी हिंदुस्तानी है क्या ये तो नाइंसाफी हक तलफी हर तरीखे से नाइंसाफी है ये मैं पूछना चाहता हूँ कि क्या अबुलकलाम आजद अगर रहते हैं क्या उनसे शहरियत मांगा जाता या एपीजी अबुलकलाम होते हैं क्या उनसे मोधी शहरियत मांगा जाता जिन्हों ने अपने देश के लिए इतनी खुर्बानिया दे के इतनी डिफेंस को मश्बू नहीं मानने से इंकार करने का ये खानून बना रहे हैं लोग ये किस तरीखे का खानून है ये समझ के बाहर है कि मुसल्मानों को हर जगा हमारी देश भक्ति उसका सबुद देना पड़ता है कि ये खानून बिल्कुल गलत है और नरिंदर मोधी चाहे हो या मिशा हो ये लोग शाहर है कि हिंदुस्तान में फिसाद हो फिरखावरानी फिसाद हो हिंदु मुसलिम बढ़के रहे लेकिन ये नहीं होने वाला है आप देखते हैं कि परसु जो जेयनू में तल्बा पे जो बरबर्यत का वाखिया हुआ उस पे एक हिंदु बयान देता है कि ये हमारा कारे करता है और ये हम लोग करे है तो उसको अरेश नहीं किया जाता उसके खिलाफ वारण नहीं लिया जाता आज चार पांच दिन हो गए जो नखापोश पहन कर बच्चों पे मासुम बच्चों पे बच्चों पे हमला किया है उनके खिलाफ कोई कारवाई नहीं की जाती और उसके बाद उसके बरकलाफ ये कहा जाता है कि हमने किया है सीना ठोके, ये सिर्फ कहने का मतलब क्या है, मुसल्मान और हिंदू में तफाख नाइतफाख हो और मुल्क में फसाद हो, लेकिन हिंदुस्तान का मुसल्मान और हिंदुस्तान का हिंदु भाई एक सेकोलर इंसान है इसके लिए इस पाखंडी का जो है ना कोई भी ना हिंदु ने लोट लिया और ना ही मुसल्मान ने लोट लिया और इसको जो है ना इसका मुग काला हुआ मैं इसी के वो करना चाहता हूँ कि मुसल्मान और हिंदू इस देश के नागरित है नागरित रहेंगे और हम सब मिल जुल के रहेंगे इस देश को गंगा जमनी तैजिव रखेंगे और यहां पर देश को मजबूत करेंगे इंशालला हर वो चीज में मुसल्मान और हिंदू भाई मिलकर इस देश्टे इस खानून से इस मोधी हुकुमत से हम सब मिलके मुखाबला करेंगे और हम सब लड़ेंगे और ये खानून को हम वापिस लेने तक जद्दो जायद आंदोलन हर वो चीज़ करेंगे और इसको जो है ना बिना वाइलेंस के पूरा मन इतजाज के ज गांदी जी ने जब नारा उठाया तो अंग्रेस छोड़ के चले गए थे अरे इस नारींदर मोधी और अमिशा का दिख इतना सिया हो चका है कि अंग्रेस के दिल से सिया हो चुका है ज्यादा सिया हो चुका है कि इतनी आवाम पूरी हिंदुस्तान की सेकुलर आवाम मिलके इतिजाज कर रहे हैं और लड़ आ हैं पिर भी यह खानून mauvais लेने और दुख ऑन॑ और मुझे बीशा धारा पर चलेगा और हमारा मानना यह है कि हम हिंदुस्तान के खानून को मानने वाले मुसल्मान और बावा साथ की अगर बदला जाएगा और हम मुसल्मान भाबा साथ हिंदुरा में तर्रे कहा था न्यू सिटी डिवलपर्स और बिल्डर्स लेकर आए है एक और बेंचर जेपी प्राइम सिटी जहागी पीर दर्काह के दामन में हंडेड स्क्वेर यार्ड प्लाट्स सिर्फ चार लाख उन्चास हसार नौसो निन्यारवे रुपए में क्राम पंचायत अप्रूब क्लियर टाइटल स्पॉर्ट रेजिस्ट्रेशन आबादी से घेरा बेंचर तमाब बुनियादी सहुव्यतों के साथ गेटेट कम्यूनिटी, सेक्यूरिटी, वाटर, इलेक्रिस सिटी, ट्रेनेज, बीटी रोड्स, ट्रांस्पोर, पिट्रॉल पंप, कई मल्टी नैशनल कंपनीज के बीच, शमशाबाद एयरपोर्ट से कुछी दूर, कुथूर विलेज पे बाके, बुकिंग के लिए रब्द आदा करें, क्या चले आएं, निव सिटी डेवलपर से फिल्टर्स, ऑपोजिट ओस्प्राइट पंक्शन हॉल, होटल हयाद, फर्स्ट फोर औरमकर्णा, हैदरबाद